दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट को डीएक्टिवेट या डिलीट परमानेंट कर सकते हैं। यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले एक छोटी सी चीज आपको कंफर्म कर दूं गाइस कि अगर आप अपने अकाउंट को, फेसबुक अकाउंट को डीएक्टिवेट कर देते हैं तो आप अपने अकाउंट को कभी भी फिर से रीएक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन एक बार अगर आपने अपने अकाउंट को यहाँ पे डिलीट कर दिया तो आप कभी भी अपने अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाएंगे और इसलिए जो है सोच समझ के आप अपने अकाउंट को डिलीट करिएगा। आगे के प्रोसेस में आपको मैं बताऊंगा कंप्लीट जो है कि कैसे आप अपने अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, कौन-कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। अगर इस वीडियो पे आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। यहाँ पे फेसबुक को आपको फेसबुक ऐप आपका होना चाहिए आपके फ़ोन में इंस्टॉल, और फेसबुक ऐप में आपका अकाउंट लॉगिन होना चाहिए, फेसबुक ऐप आपका अपडेटेड होना चाहिए। देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पे फेसबुक वर्जन है, मैं ये वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। तो आप अपने फेसबुक ऐप को प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिएगा सबसे पहले, तभी हो सकता है कि आपको जो है ओल्डर वर्जन में ऑप्शन ना मिले, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे गाइस जैसे ही आप अपने फेसबुक को ओपन करेंगे आपको अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। इसके बाद में ट्रिपल डॉट आपको राइट कॉर्नर में देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना गाइज। इसके बाद में सिंपली आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद में गाइज यहाँ पे आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद में सेटिंग्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपको इस पे चले जाना है गाइज। इसके बाद में गाइज यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। पर्सनल डिटेल्स है, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी है, एड प्रेफरेंसेस है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके नीचे आपको देखने को मिलेगा see more in account centre. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अकाउंट सेंटर में आपको ये जो है सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। तो आपको सिंपली क्या करना है, see more in account centre वाले यहाँ पे ऑप्शन पे चले जाना है क्लिक करके। और जैसे ही गाइज आप जो है यहाँ पे see more in account section वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा accounts, personal details, password and security, your information and permissions, ad preferences. अब यहाँ पे गाइज आपको जो है पेमेंट्स का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पे मैं यहाँ पे जाके देखता हूँ, तो यहाँ पे गाइज जो है अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपके अकाउंट देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे जाना होगा पर्सनल डिटेल्स पे। इस पे जाएंगे तो नीचे आपको सबसे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आइडेंटिटी कंफर्मेशन। यहाँ से गाइज ये एक ऐसी सेटिंग है जहां से आप अपने अकाउंट को चाहें तो यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं, डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे गाइज तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डीएक्टिवेट, डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन। यहाँ पे देख सकते हैं गाइज आप चाहे तो अपने अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अपने अकाउंट को अगर जो है टेम्परेरीली डिलीट डीएक्टिवेट करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप परमानेंट डिलीट करना चाहें तो वो कर सकते हैं, अगर डीएक्टिवेट करना चाहें वो भी कर सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे गाइस इस वाले ऑप्शन पे जो सबसे नीचे आपको देखने को मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपके अकाउंट पूछेगा कि भाई आप अपने इंस्टाग्राम वाला अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं या फेसबुक वाला, तो आपको इंस्टाग्राम वाला नहीं करना है, फेसबुक वाले पे क्लिक कर देना है। अब जैसे गाइस आप ऐसा करेंगे तो यहाँ पे आएगा डीएक्टिवेट अकाउंट और नीचे आ जाएगा डिलीट अकाउंट। यहाँ पे लिख के आएगा when you delete your Facebook account you not able to retrieve any content और information you have shared on Facebook, your main profile messenger and all your message will also be deleted. तो यहाँ पे गाइज आपके सारे मैसेज, सारी इंफॉर्मेशन, सब कुछ डाटा आपका चला जाएगा अगर आप एक बार अपने अकाउंट को डिलीट कर देते हैं।
तो यहाँ पे डिलीट अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे गाइस जो है कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। डिलीट अकाउंट पर करने के बाद में कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद में एक रीजन पूछेगा, भाई आप जो है फेसबुक से क्यों जा रहे हैं, क्यों डिलीट कर रहे हैं। तो यहाँ कोई भी रीजन आप सेलेक्ट कर देना, I spend too much time on Facebook, I have I have privacy concern या I don't feel safe on Facebook, जो भी आपको यहाँ पे सही लगे अपने हिसाब से अपने मन मुताबिक यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद में गाइज यहाँ पे आपको जो है कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आएगा मैनेज योर नोटिफिकेशन। ये सबसे पहले आपको जो है एक नोटिफिकेशन को मैनेज करने का भी ऑप्शन देता है, जिसमें आप जो है अपने डाटा को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि ये, ये फेसबुक का भी ये कहना है कि भाई आप अपने डाटा को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि क्या पता उसमें कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो, बाद में उसको रिकवर नहीं कर पाए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है गाइस कि आपने जो पोस्ट किया वो देख सकते हैं, डाउनलोड your Facebook information कर सकते हैं, ट्रांसफर डाटा कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है गाइस कि अगर आप अपने अकाउंट को परमानेंट डिलीट करने जा रहे हैं तो आपके जो भी डाटा हो फेसबुक में वो आप जो यहाँ पे सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिए, ताकि आपका डाटा जो है लॉस नहीं हो। अब यहाँ पे नीचे आपको जाना होगा गाइस और इसके बाद में यहाँ पे save post in your archive, इसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है you have 22 photos, 36 post, सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे देगा। इसको आप डाउनलोड करना चाहे डाउनलोड इन्फो पे जा करके डाउनलोड कर सकते हैं, अपने इन्फॉर्मेशन की कॉपी भी आप ट्रांसफर कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी बता रहा है कि भाई जिस एप्लीकेशन में आप अपने फेसबुक को लॉगिन करके रखे होंगे, जिन जिन एप्लीकेशन में फेसबुक से आपने आईडी बनाई होगी उन उन एप्लीकेशन पे का एक्सेस भी आपका चला जाएगा। तो ये चीज़ आप अपने माइंड में रखें। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पीएनजी ट्री है, कोरा है और गरेना फ्री फायर है, सारे जो है हमारे अकाउंट से अटैच्ड हैं, तो वो भी हमारा चला जाएगा। तो एक बार जैसे ही आप गाइस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे डिलीट प्रोसेस में स्टार्ट हो जाएगा और आपका अकाउंट जो है डिलीट कर दिया जाएगा। तो कुछ ऐसे करके आप अपने Facebook account को जब चाहे डिलीट कर सकते हैं परमानेंट। आज के इस वीडियो में था इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों शेयर कर देना। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।